दोस्तों नमस्कार, मैं Kamlesh Joshi Satyam live classes Dausa के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सबका स्वागत करता हूँ। दोस्तों हम बात कर रहे थे भारतीय राज व्यवस्था को लेकर के या भारत के संविधान को लेकर के, और उस भारत के संविधान के संदर्भ में हम लोगों ने जो अब से पहले बात की है, ठीक, तो वो जो बात की थी वो हम लोगों ने एक एक्ट के संदर्भ में बात की थी और उस एक्ट का नाम 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट था। 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट था। इसके संदर्भ में हम लोगों ने बात की। एक बार हम रिवीजन करते हैं पाँच मिनट के लिए, फिर हम आगे बढ़ेंगे। दोस्तों हम लोगों ने जब 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के संदर्भ में बात की थी तो हमने एक बेसिक से प्रश्नों के आधार पर या एक कहानी के तौर पर इसे समझा। हमने कहा कि साहब भारत में जो कानून बनाकर भेज रही है वो कानून कौन बना रही है? ब्रिटेन की संसद। आप इसे वर्तमान के संदर्भ में भी समझ सकते हैं कि साहब भारत में कानून कौन बनाती है? भारत की संसद। वैसे ही 1773 से लेकर के भारत के आजाद होने तक भारत में कानूनों का निर्माण करके कौन भेज रही है दोस्तों? ब्रिटेन की संसद। उसके संदर्भ में जो पहला कानून आया वो कानून कौन सा रहा? 1773 का एक्ट। मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि एक्ट का मतलब जो है क्या होता है दोस्तों? अधिनियम। अधिनियम तब बनेगा, आप इसे वर्तमान संदर्भ में समझे कि हमारे देश में आज एक संसद है और उस संसद के तीन अंग हैं। उन तीन अंगों में एक हम कहेंगे कि साहब राज्यसभा है, जिसे आप ब्रिटेन के लिए कह सकते हैं हाउस ऑफ लॉर्ड्स। एक आपके पास लोकसभा है, जिसे आप ब्रिटेन के संदर्भ में कहेंगे हाउस ऑफ कॉमन्स। तथा भारत का एक संवैधानिक प्रमुख है जिन्हें हम क्या कहते हैं दोस्तों? राष्ट्रपति। जब इन दोनों सदनों से कानून पारित होगा, यानी कि प्रस्ताव पारित होगा, मतलब कि बिल या विधेयक पारित होगा, और फिर उस पर राष्ट्रपति जब अपना हस्ताक्षर करेगा तो वो किसमें परिवर्तित हो जाएगा? अधिनियम में। समझ में आया बात यहां तक का? जैसे आप एक चर्चित मुद्दे की बात कर सकते हैं कि भारत में हाल ही में एक कानून को लेकर विवाद हुआ, नागरिकता संशोधन कानून। समझ में आया बात यहां तक का? तो जब तक राष्ट्रपति ने उस पर अपना हस्ताक्षर नहीं किया तब तक वो विधेयक था, लेकिन उसके बाद वो किस रूप में परिणत हो गया? एक्ट के रूप में। क्लियर बात यहां तक का? तो वैसे ही ब्रिटेन से कानून बनाकर भी दोनों सदनों से, जब ब्रिटेन की संसद के दोनों सदनों से, यानी कि हाउस ऑफ लॉर्ड्स और हाउस ऑफ कॉमन्स से जब कानून पारित कर दिए गए तो हस्ताक्षर अंतिम रूप से कौन करने वाला होगा? सम्राट। और हमने आपको पहले भी बताया है कि पुराने वीडियो में कि 1773 के समय जो ब्रिटेन के सम्राट थे वो कौन थे दोस्तों? जॉर्ज तृतीय। क्लियर बात यहां तक का? तो जॉर्ज तृतीय ने जैसे उस पर हस्ताक्षर किया, ये किसमें परिणत हो गया था? एक्ट में। फिर इसके अंतर्गत हमने कहा कि मुख्य बातें कौन सी रही, तो हमने मुख्य बातों में कहा था कि साहब एक तो भारत में ये कैसा प्रावधान माना गया? प्रथम लिखित प्रावधान, ठीक था बात। दूसरा हम लोगों ने यहां पर यह कहा था कि ये जो अधिनियम है, इस अधिनियम के माध्यम से ब्रिटेन की संसद का कंपनी के कार्यों में क्या प्रारंभ हो गया था? हस्तक्षेप। तीसरी सबसे महत्वपूर्ण बात हमने ये कही थी कि बंगाल के गवर्नर को बंगाल का क्या बना दिया गया था? गवर्नर जनरल। और उस गवर्नर जनरल की सहायता के लिए, यानी कि उस गवर्नर जनरल की सहायता के लिए एक चार सदस्यीय परिषद बनाई गई थी। और उस परिषद में जो सदस्य थे, हमने कल भी बोला, मानसन, क्लेवरिंग, बरवेल और फिलिप फ्रांसिस। यहां तक का हम बात कल कर चुके थे। उसके अतिरिक्त एक और महत्वपूर्ण बिंदु था कि सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई। दोस्तों ये आज के वर्तमान सर्वोच्च न्यायालय से भिन्न था, ठीक था बात यहां तक का, जो कि एक कंपनी के कार्यों की देखरेख के लिए आया। और कंपनी के कार्यों की देखरेख के लिए जब सर्वोच्च न्यायालय की बात कही गई तो सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना 1774 में कहां पर की गई दोस्तों? कलकत्ता में। ये बेसिक से प्रश्न पूछे जाते हैं काफी बार एग्जाम में। और उस कलकत्ता में स्थापित सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन बनाए गए थे? एलिजा इम्पे। ये सारी बातें हम किस एक्ट में कर चुके थे दोस्तों? रेगुलेटिंग एक्ट में। यानी कि भारत के संवैधानिक विकास के क्रम में प्रथम जो लिखित प्रावधान है वो 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट। इस एक्ट के बाद जो मुख्यतः अधिनियम आया, हालांकि इतना इंपॉर्टेंस ही नहीं रखता है, फिर भी एक बेसिक ज्ञान उसका होना जरूरी है। 1781 का 1781 का settlement act, settlement act. Generally यहां से प्रश्न की बात नहीं होती है, बट फिर भी आजकल एग्जाम का पैटर्न चेंज हुआ है तो हो सकता है कि प्रश्न पूछ लिया जाए। देखिए सेटलमेंट का मतलब होता है व्यवस्थित करना, और हम हमारी सामान्य भाषा में इस सेटलमेंट के लिए एक शब्द का इस्तेमाल करते हैं और वो शब्द है दोस्तों बंदोबस्त। यानी कि आपसे अगर पूछा जाए कि बताइए भारतीय संविधान के इतिहास के संदर्भ में बंदोबस्त एक्ट कब आया, तो वो बंदोबस्त एक्ट कब आया भैया? 1781 में। किस नाम से भी जानते हैं उसे हम? सेटलमेंट एक्ट के नाम से भी। क्लियर बात यहां तक की। अब बंदोबस्त एक्ट के तहत एक महत्वपूर्ण बात हुई या एक मुख्य प्रावधान रखा गया। देखिए मुख्य प्रावधान क्या था, हमने बात की थी कि 1773 के एक्ट के तहत एक क्या बनाया गया दोस्तों, सर्वोच्च न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट बनाया गया। उस सुप्रीम कोर्ट का मुख्यालय कहां रखा गया दोस्तों? कलकत्ता में। अब एक सिंपल सी बात है कि जो कंपनी भारत में काम कर रही है उस कंपनी का एक नियंत्रणकर्ता जो बंगाल का क्या कहलाता है, गवर्नर जनरल। तो गवर्नर जनरल भी इस सर्वोच्च न्यायालय के आदेशों की क्या करता होगा, पालना। यानी कि 1773 के एक्ट के तहत गठित सर्वोच्च न्यायालय के जो भी आदेश आएंगे या जो भी निर्णय होंगे उन सबका पालन कौन करेगा, गवर्नर जनरल। जैसे मैं आज के संदर्भ में कहूं कि यदि आज भारत का सर्वोच्च न्यायालय, जो अपने आप में सर्वोच्च है क्योंकि भारत एक संप्रभु राष्ट्र है, यदि आज भारत का सर्वोच्च न्यायालय अपना कोई भी निर्णय देता है तो क्या कोई उसकी अवमानना या अवहेलना कर सकता है? नहीं दोस्तों, ऐसा अधिकार भारत में किसी भी व्यक्ति या किसी भी नागरिक के पास नहीं है। यानी कि हम कहेंगे कि सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा दिए गए निर्णयों को भारत का प्रत्येक नागरिक मानने के लिए क्या है, बाध्य है। अब अगर वो बाध्य है तो मतलब अवहेलना नहीं कर सकता, तो यह प्रावधान रखा गया उस 1773 के एक्ट में। लेकिन इस 1781 के इस बंदोबस्त एक्ट के तहत सिंपल सी बात रखी गई कि गवर्नर जनरल सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा दिए गए निर्णयों को स्वीकार या अस्वीकार कर सकता है, स्वीकार या अस्वीकार कर सकता है। मतलब समझने की बात क्या हो गई कि केवल इतना सा ध्यान रखना है कि अब तक गवर्नर जनरल उस सर्वोच्च न्यायालय के निर्णयों को मानने के लिए बाध्य था, लेकिन अब वो उसके निर्णयों को मानने के लिए बाध्य नहीं है। सिंपल सी बात है दोस्तों कि अगर मुझे कोई व्यक्ति किसी कार्य को करने के लिए कहे और वो कहता है कि आपको ये कार्य करना ही पड़ेगा, मीन्स दो बातें होंगी, या तो मैं उसके अधीन हूं या फिर वो मेरा शोषण करने की कोशिश कर रहा है। तो ऐसी स्थिति में मैं उसके निर्णयों को मानने के लिए क्या हूँ? बाध्य हूँ। अब आप ये नहीं कह सकते कि साहब इसका मतलब तो सर्वोच्च न्यायालय से शोषण हो रहा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि भारतीय संविधान के हम अधीन हैं और भारतीय संविधान के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय जो निर्णय देगा वो भारत के प्रत्येक नागरिक को मानने के लिए बात कही गई। हमें विरोध करने का अधिकार है, लेकिन हमें उसकी अवमानना या अवहेलना करने का अधिकार दोस्तों नहीं है। क्लियर बात यहां तक का? तो यहां पर गवर्नर जनरल निर्णय देने के लिए, निर्णय मानने के लिए, उस सर्वोच्च न्यायालय के निर्णयों को मानने के लिए पहले क्या था? बाध्य था। अब उसकी बाध्यता को इस सत्रह सौ इक्यासी के सेटलमेंट एक्ट के तहत क्या कर दी गई? समाप्त। इसलिए हमने कहा कि वो निर्णयों को स्वीकार भी कर सकता है या फिर वो निर्णयों को क्या कर सकता है? अस्वीकार भी कर सकता है। दोस्तों ये बात किस एक्ट के तहत आई? सत्रह सौ इक्यासी के सेटलमेंट एक्ट के तहत। क्लियर बात यहां तक का? आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। ओके, आगे बढ़े जब हम लोग, तो पहला एक्ट तो कौन सा हो गया? सत्रह सौ तिहत्तर। दूसरा कौन सा हो गया? सत्रह सौ इक्यासी, जिसे हम बंदोबस्त एक्ट के नाम से भी जानते हैं। इसके बाद मित्रों जो तीसरा एक्ट आता है या तीसरा जो अधिनियम भारत में भेजा गया वो आया सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट। क्लियर बात यहां तक का? अब ये जो पिट्स इंडिया एक्ट है, जैसे आप कहें साहब सत्रह सौ इक्यासी तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट का आपने बताया कि साहब नियम, कंपनी का शासन नियमित रहेगा, इसलिए उसको रेगुलेटिंग नाम दे दिया गया। बंदोबस्त करना था, कुछ व्यवस्थाएं बनानी थी, उसके आधार पर सेटलमेंट भेजा गया, सेटलमेंट एक्ट भेजा गया, तो वो सेटलमेंट एक्ट नाम हो गया। बट इस अधिनियम का नाम पिट्स इंडिया एक्ट क्यों रखा गया? तो दोस्तों उसका कारण है, जब सत्रह सौ इक्यासी में यह अधिनियम भारत में भेजा गया तो इस समय ब्रिटेन के जो प्रधानमंत्री थे उनका नाम था विलियम पीट द यंगर. और विलियम पीट द यंगर के, यानी कि प्रधानमंत्री का नाम क्या है? William Pitt the younger. In William Pitt the younger के दिशा निर्देशन में जब सत्रह सौ चौरासी का एक्ट भारत में भेजा गया तो उन्हीं के नाम पर इस अधिनियम का नाम क्या रख दिया गया? पिट्स इंडिया एक्ट। यानी कि आपको समझना क्या है, आपको ध्यान क्या रखना है यहां पर मुख्यतया कि ब्रिटेन के प्रधानमंत्री सत्रह में कौन थे? विलियम पीट द यंगर. और उन्हीं के निर्देशन में इस कानून को सत्रह में जब भेजा गया तो उसका नाम क्या रख दिया गया? पिट्स इंडिया एक्ट। क्लियर बात यहाँ तक का? अब इस पिट्स इंडिया एक्ट का जब भारत में भेज दिया गया या भारत में जब ये एक्ट आया है तो निश्चित सी बात है इसमें क्या आए होंगे कुछ मुख्य प्रावधान। अब देखिए बात तय है पहले से ही कि साहब कानून कौन बनाकर भेज रही है? ब्रिटेन की संसद। क्लियर बात यहाँ तक का? कौन से प्रावधान, कौन से अधिनियम के प्रावधानों की हम बात करेंगे? पिट्स इंडिया एक्ट के प्रावधानों की हम बात करेंगे। ज़्यादा नहीं है, बस थोड़ा सा है जो आपको एक समझना है ताकि एक रिदम बने। अब मुख्य प्रावधानों की जब हम बात करते हैं तो दोस्तों इस अधिनियम के तहत एक बोर्ड बनाया गया जिसे नाम दिया गया बोर्ड ऑफ़ कंट्रोलर। उसे क्या नाम दिया गया? Board of controller. अब आप ये समझिए, जब हमने 1773 के एक्ट की बात की थी तो आपको मैंने वहाँ पर भी एक बोर्ड का नाम बताया था, लेकिन उस बोर्ड का नाम क्या था? बोर्ड ऑफ़ डायरेक्टर, यानी कि वो तो था बीओडी और ये दोस्तों आपके क्या नाम है? बीओसी, बोर्ड ऑफ़ कंट्रोलर और बोर्ड ऑफ़ डायरेक्टर। अब इस स्थिति को आप देखिए तो आपके पास दो अलग-अलग बोर्ड हैं, तो ज़ाहिर सी बात है कि अगर दो अलग-अलग बोर्ड मित्रों बनाए गए हैं तो काम एक समान होंगे या अलग-अलग होंगे? समझ में आ रहा है बात? जैसे मैं आपसे कहूँ कि एक तो हमारे पास संयुक्त राष्ट्र यूपीएससी है, यानी कि संघ लोक सेवा आयोग है, एक हमारे पास राज्य लोक सेवा आयोग है। दोनों के काम समान है या अलग-अलग हैं? काम आपको हो सकता है समान नजर आए, लेकिन दोनों का क्षेत्र एकदम अलग-अलग है। कैसे है कि साहब यूपीएससी जो है वो आपके सिविल सेवकों की भर्ती करता है, लेकिन भारत के संदर्भ में, यानी कि भारतीय प्रशासनिक सेवाओं की भर्ती। लेकिन जब आप आरपीएससी की बात करते हैं तो वो आपके करेगा राज्य लोक सेवकों की भर्ती। ठीक बात यहां तक। यहां हो सकता है कि आप थोड़े से कंफ्यूजन में रहें, लेकिन आप ये समझिए कि एक आपके पास मानवाधिकार आयोग है और एक आपके पास नीति आयोग है, दोनों काम ज़ाहिर सी बात अलग-अलग कर रहे हैं। क्लियर बात यहां तक का। या आप ये समझिए कि साहब एक कृषि मंत्री है और एक गृह मंत्री है, काम दोनों के अलग-अलग हो गए। तो वैसे ही एक आपके पास बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है जिसके संदर्भ में हम लोगों ने कल बात की थी, और एक आपके पास अब बोर्ड ऑफ कंट्रोलर है, यानी कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर और बोर्ड ऑफ कंट्रोलर कितने हो गए? दो बोर्ड। अब जैसे ही दो बोर्ड नजर आएँगे ना दोस्तों, तो आप एक बात समझ लीजिएगा यहाँ कि एक तो हो गया था बोर्ड ऑफ कंट्रोलर और एक हो गया था बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। प्रश्नों की अगर मैं बात कहूँ कंपटीशन एग्जाम के तरीके से, तो देखिए एग्जाम में सीधा सा पूछा जाता है कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का गठन किस एक्ट के तहत हुआ? सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत। बोर्ड ऑफ कंट्रोलर का गठन किस एक्ट के तहत हुआ? सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट के तहत। अब हमने सत्रह सौ तिहत्तर का जब एक्ट पढ़ा था तो हमने आपको क्या कहा कि साहब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जो है राजस्व संबंधी, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जो है सेना से संबंधी, या आप कह सकते हैं कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जो है वित्तीय संबंधी, या आप कह सकते हैं कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जो है वो कौन सा कार्य करेगा दोस्तों? व्यापारिक। यानी कि एक तरह से आप समझेंगे कि अर्थव्यवस्था से संबंधित कार्य आपके कौन देख रहा है? Board of director. लेकिन दोस्तों क्या आज भारत में केवल व्यापारिक कार्य ही हो रहा है? जैसे मैं आपसे कहूँगा कि अगर कोरोना जैसी महामारी पूरे विश्व को परेशान कर रखा है, उसकी कोई वैक्सीन नहीं बनी है, तो भारतीय प्रशासन कार्य कर रहा है या भारतीय व्यापार मंडल काम कर रहा है? मुख्यतः भारतीय प्रशासन, जिसका यह दायित्व बनता है कि वो भारतीय नागरिकों की सुरक्षा करे। क्लियर बात यहां तक का? तो दोस्तों यहां पर ये जो कार्य है ये तो सारे वित्त से संबंधित या व्यापार से संबंधित हो गए, लेकिन नियंत्रण यानी कि कंट्रोल का मतलब ही क्या है? नियंत्रण करना। और नियंत्रण संबंधी यानी कि मुख्यतः बोर्ड ऑफ कंट्रोलर आपके एक तो राजनीतिक कार्यों का हम जिक्र कर सकते हैं, या फिर मैं आपसे एक सीधे से शब्द में कहूं प्रशासनिक, या समझे आप कि बोर्ड ऑफ कंट्रोलर तो राजनीतिक या कौन से कार्यों की बात होगी, प्रशासनिक कार्यों की, जबकि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर दोस्तों कौन से काम करेगा, राजस्व या व्यापारिक संबंधी कार्य। अब आप एक बात समझो, अगर आपके पास यहां दो बोर्ड नजर आ रहे हैं, एक तो कौन सा बोर्ड ऑफ कंट्रोलर जो सत्रह सौ चौरासी में बना, एक कौन सा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जो सत्रह सौ तिहत्तर में बना। ये जब दो बोर्ड आपको दोस्तों नजर आए, कार्य भी दोनों के कैसे हो गए, अलग-अलग। जब कार्य दोनों के अलग-अलग हैं तो फिर एक बात कही गई कि कंपनी में, कंपनी में द्वैध शासन प्रणाली की क्या हो गई दोस्तों? शुरुआत। कंपनी में द्वैध शासन प्रणाली की क्या हुई? शुरुआत। अब एक डाउट हो सकता है, सर कि आपने 1765 में भी द्वैत शासन की बात थोड़ी सी ज़िक्र किया था, फिर यहाँ पर बोल रहे हैं। दोस्तों 1765 में इलाहाबाद की संधि से इतिहास के संदर्भ में बात कही जाती है, जहाँ दो विषय रख दिए गए, दीवानी और फौजदारी। लेकिन वह द्वैध शासन प्रणाली मित्रों आपके 1772 में बंगाल के गवर्नर वारेन हेस्टिंग्स के द्वारा समाप्त कर दी गई थी। हम बात कर रहे हैं उन प्रावधानों के अनुसार जो ब्रिटेन की संसद ने भारत में भेजे, यानी कि हम उन लिखित कानूनों की बात कर रहे हैं, क्योंकि 1765 में तो कंपनी स्वतंत्र थी, वो अपने हिसाब से काम कर रही थी। लेकिन एग्जाम की दृष्टि से आप मान सकते हैं वहाँ कि साहब इलाहाबाद की संधि के तहत जो 1765 में हुई थी, कौन सी शासन प्रणाली आई? द्वैत शासन प्रणाली। लेकिन मैं आपसे कहता हूँ कि अगर प्रश्न में यह कहता है ब्रिटिश संसदीय प्रणाली के आधार पर कंपनी के अधीन द्वैध शासन प्रणाली सर्वप्रथम कब शुरू हुई, तो नो डाउट आपका आंसर जो होगा वो कौन से एक्ट के होगा? सत्रह समझ में आया बात यहाँ तक का? अब सत्रह में कैसी शासन प्रणाली आ गई? द्वैध शासन प्रणाली। तो द्वैध यानी कि दो तरह की बात हो गई, एक आपके बोर्ड ऑफ़ कंट्रोलर यानी कि राजनीतिक और प्रशासनिक कार्यों का बात हो गया, और एक तरफ़ आपके राजस्व, सेना या वित्तीय या व्यापार से संबंधित कार्य हो गए। समझ में आया बात यहाँ तक का? अब ये जो द्वैध शासन प्रणाली है दोस्तों, प्रश्न में अक्सर कई बार यह पूछा जाता है कि द्वैध शब्द का अर्थ क्या है, ठीक बात। और दूसरा प्रश्न, द्वैध शब्द किसका रूपांतरण है? तो देखिए यूनानी भाषा का या ग्रीक भाषा का एक शब्द है डायरकी, और उस डायर के शब्द का हिंदी रूपांतरण जो है वो तो क्या है दोस्तों? द्वैध। यानी कि डायरकी का हिंदी रूपांतरण क्या हो गया? द्वैध। और द्वैध शब्द का जो अर्थ है वो दोस्तों क्या हो गया? दोहरा शासन। एक एक बात आप आराम से समझ सकते हैं यहाँ। सत्रह का कौन सा एक्ट? Pitt's India act. कौन थे ब्रिटेन के पिट्स? प्रधानमंत्री थे। उन प्रधानमंत्री के निर्देशन में यानी कि विलियम पिट द यंगर के निर्देशन में कौन सा एक्ट भारत भेजा गया दोस्तों? पिट्स इंडिया एक्ट। कब भेजा गया? सत्रह में। बोर्ड ऑफ़ कंट्रोलर यानी कि बोर्ड ऑफ़ नियंत्रण का गठन किस एक्ट के तहत हुआ? सत्रह के एक्ट के तहत। बोर्ड ऑफ़ डायरेक्टर का गठन किस एक्ट के तहत हो गया था? सत्रह के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत। बोर्ड ऑफ़ डायरेक्टर कौन से कार्य कर रहा है? राजस्व, सेना, या आप एक शब्द में याद रख सकते हैं वित्तीय व सैन्य संबंधी कार्य। जबकि बोर्ड ऑफ कंट्रोलर दोस्तों कौन से काम कर रहा है? राजनीतिक या प्रशासनिक। और इन दोनों कार्यों को जब अलग-अलग किया गया तो कैसी शासन प्रणाली आ गई यहां कंपनी में? द्वैध शासन प्रणाली। और इसी द्वैध शब्द का अर्थ जो है वो क्या है दोस्तों? दोहरा शासन। और ये द्वैध शब्द ग्रीक भाषा के कौन से शब्द का रूपांतरण हुआ? डायर की शब्द का। यानी कि सिंपल सी लॉजिक है या सिंपल सी एक बात है कि डायर की शब्द का हिंदी रूपांतरण क्या होगा? द्वैध। द्वैध शब्द का अर्थ क्या है? दोहरा शासन। कंपनी के अधीन दोहरे शासन प्रणाली की शुरुआत किस एक्ट में हुई? सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट में। क्लियर बात यहां तक का? यहीं पर जब ये व्यवस्थाएं बनाई गई तो आपको जब दो बातें नजर आ गई, एक तो प्रशासनिक और एक व्यापारिक। अब आप यहां पर कह सकते हैं कि कंपनी के प्रशासनिक व व्यापारिक कार्यों को क्या कर दिया गया? पृथक, यानी कि अलग-अलग कर दिया गया। आप समझे, आपसे पूछा जाता है एग्जाम की दृष्टि से कि बताइए किस अधिनियम के तहत ईस्ट इंडिया कंपनी के राजनीतिक व व्यापारिक कार्यों को अलग-अलग कर दिया गया, तो कौन सा अधिनियम हो गया दोस्तों? सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट। अलग-अलग कैसे हुए? तो वो आपको यहां दो बोर्ड नजर आ रहे हैं। द्वैध शासन हुआ, अर्थ क्या हो गया? दोहरा शासन, और इसे क्या नाम दिया गया? डायर की। क्लियर बात यहां तक का? अब यहां पर ये जो दोहरा शासन हुआ उसके पश्चात अगली जो बात इस अधिनियम में रखी गई मित्रों, जो अगली बात रखी गई उसको हम बढ़ेंगे आगे। उससे पहले आप एक बार यहां पर भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आपको दिक्कत ना हो पढ़ने में और समझने में। यहां तक की बात होने के पश्चात दोस्तों इस एक्ट के तहत जो और बातें आई, यहां तक का हुआ क्लियर। दोस्तों आप वीडियोज को बार-बार देखें ताकि आपको ये समझ में आए, ठीक है, और कंसेप्ट आपका क्लियर हो। उसके बाद जब हम आगे बात करेंगे इसी अधिनियम के तहत रिवीजन कर लीजिए एक बार, आप बोल लीजिए या बार-बार आप देखिएगा उसको समझ में आएगा। सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट के तहत कौन से बोर्ड का गठन किया गया? Board of controller. Board of controller के कार्य मुख्यतः कौन से रखे गए? राजनीतिक या प्रशासनिक। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का गठन कब हो गया था? सत्रह सौ तिहत्तर के एक्ट के तहत। कौन से कार्य? राजस्व या व्यापार से संबंधित कार्य। उसके बाद सत्रह सौ चौरासी का कौन सा एक्ट आया? Pitt's India act. Pitt's India act जो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे उनके निर्देशन में रखा गया। उसके पश्चात हमने कहा कि साहब द्वैध शासन प्रणाली आई कंपनी के तहत, जिसका अर्थ हो गया दोहरा शासन। क्लियर बात यहां तक का? उसके बाद इसी सत्रह सौ के, यानी कि 1784 के पिट्स इंडिया एक्ट के तहत जो मुख्य बात रही वो देखिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आप ध्यान रख लीजिएगा इस बात का कि अब तक भारत में जो कंपनी अधिकृत क्षेत्र, दोस्तों कंपनी अधिकृत क्षेत्र का मतलब यह है कि वे भारत के क्षेत्र जहाँ कंपनी ने अपना पूर्ण अधिकार कर रखा था, वे भारतीय क्षेत्र जहाँ कंपनी अपनी पूर्ण रूप से स्थापित हो चुकी थी, उन कंपनी अधिकृत क्षेत्रों को ब्रिटिश अधिकृत क्षेत्र नाम दिया गया। कंपनी अधिकृत क्षेत्रों को क्या नाम दे दिया गया? ब्रिटिश अधिकृत क्षेत्र नाम दिया गया। क्लियर बात यहाँ तक का? यानी कि सत्रह के एक्ट में ही जो अब तक कंपनी जिन जिन भारतीय क्षेत्रों पर अपना अधिकार स्थापित कर चुकी है, उन सभी क्षेत्रों को उन्होंने क्या नाम दे दिया? ब्रिटिश अधिकृत क्षेत्र। अब आप कहें साहब, आप कह रहे हैं कि ब्रिटिश अधिकृत क्षेत्र केवल कंपनी के अधीन, तो दोस्तों यहाँ पुर्तगाली भी थे। जैसे आप कहते हैं ना कि गोवा सबसे लास्ट में आजाद हुआ आपका उन्नीस सौ इकसठ बासठ में पुर्तगालियों से, तो इसका मतलब यह है कि कहीं ना कहीं ब्रिटिशेस के अतिरिक्त और किसी का भी अधिकार था। समझ में आ रहा है बात यहाँ तक का? तो ब्रिटिश अधिकृत क्षेत्र नाम दिया गया। इसके अतिरिक्त यहाँ एक और महत्वपूर्ण बात हुई, हमने सत्रह सौ तिहत्तर में पढ़ा था कि गवर्नर जनरल की, गवर्नर जनरल की, गवर्नर जनरल की एक परिषद थी हमारे पास, जो हम कहें कि साहब गवर्नर जनरल की परिषद का गठन किस एक्ट के तहत हुआ, तो आप कहेंगे सत्रह सौ तिहत्तर के एक्ट के तहत। तो ये जो गवर्नर जनरल की परिषद थी, इस परिषद में सदस्य कितने थे? चार। अभी अभी मैंने स्टार्टिंग में भी उसका जिक्र किया है, आप पुराने वीडियोज को बार बार देखें ताकि आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो। वो जो चार सदस्य थे, मानसन, क्लेवरिंग, बरवेल और फिलिप फ्रांसिस। क्लियर बात यहां तक का? तो ये जो चार सदस्य रहे, मानसन, क्लेवरिंग, बरवेल और फिलिप फ्रांसिस, तो दोस्तों ये चार सदस्य संख्या को घटाकर इन्होंने कितनी करने का निर्णय ले लिया? तीन सदस्य। यानी कि आप सीधा सा ध्यान रखें कि गवर्नर की परिषद से सदस्यों की संख्या चार से घटाकर कितने करने का निर्णय ले लिया? तीन। क्लियर बात यहां तक का? गवर्नर की परिषद से सदस्यों की संख्या चार से घटाकर तीन किस अधिनियम के तहत निर्णय किया गया? सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट। हो गया बात यहां तक। इसके अतिरिक्त एक महत्वपूर्ण बात और ध्यान रखनी है, कि कंपनी की एक राजधानी बनाई गई। जैसे आज आप कहते हैं ना कि भारत की राजधानी, राजस्थान की राजधानी, वैसे ही ईस्ट इंडिया कंपनी की राजधानी बनाई गई और ईस्ट इंडिया कंपनी की जो कैपिटल थी दोस्तों वो किसे बनाया गया? कलकत्ता को। बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि कंपनी की भी एक राजधानी थी और वो राजधानी कौन सी रही? कलकत्ता। राजधानी का मतलब यह होता है कि आपके संपूर्ण प्रशासनिक गतिविधियों का जो केंद्र बना, जैसे आज राजस्थान सरकार के संपूर्ण प्रशासनिक गतिविधियों का केंद्र जयपुर है, जो कि राजस्थान की राजधानी कौन सी है? जयपुर। या मैं कहूं कि संपूर्ण भारत की प्रशासनिक गतिविधियों का एक केंद्र बिंदु है और दोस्तों वो केंद्र बिंदु क्या है? दिल्ली। समझ में आया बात यहां तक का? तो कंपनी की राजधानी क्या हो गई? कलकत्ता। क्लियर बात यहां तक? इसके अतिरिक्त एक और बात आती है कि कंपनी के एक तरह से प्रशासनिक व वाणिज्यिक कार्यों पर या व्यापारिक कार्यों पर किसका नियंत्रण स्थापित हो गया है? ब्रिटिश संसद का। अब आप कहें साहब कैसे स्थापित हुआ, काम तो कंपनी कर रही है। दोस्तों उसको ऐसे समझेंगे हम हम लोग। देखिए हमने इससे पहले एक लाइन पढ़ा अभी अभी इस एक्ट के अंतर्गत <coughs> कि कंपनी के प्रशासनिक व व्यापारिक कार्यों को अलग किसने कर दिया? ब्रिटेन की संसद ने। तो दोस्तों कंपनी के कार्यों पर प्रशासनिक रूप से भी व वाणिज्यिक रूप से भी भारत में भले ही कंपनी काम कर रही है, लेकिन उनके लिए नीतियां, उनके लिए कानून वो कहां से बनकर आ रहा है दोस्तों? ब्रिटेन की संसद से। इसलिए हमने कहा कि साहब ये प्रशासनिक और वाणिज्यिक कार्यों पर पूर्ण रूप से नियंत्रण किसका हो गया? ब्रिटिश संसद का। तो दोस्तों ये बातें तो थी आपके मुख्यतः कौन से एक्ट को लेकर के? सत्रह के पिट्स इंडिया एक्ट को लेकर के। क्लियर बात यहां तक का? पहली बात हम लोगों ने इसमें सिंपल सा कहा कि बोर्ड ऑफ कंट्रोलर का गठन हुआ। दूसरा हम कहें सत्रह में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का जो गठन हुआ था उन दोनों के कार्यों को यहां अलग-अलग किया गया, यानी कि प्रशासनिक कार्य बोर्ड ऑफ कंट्रोलर करेंगे तथा व्यापारिक या वाणिज्यिक कार्य बोर्ड ऑफ डायरेक्टर करेंगे। उसके अतिरिक्त कंपनी अधिकृत क्षेत्र को, बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है दोस्तों, ध्यान रखिएगा, कंपनी अधिकृत क्षेत्र को ब्रिटिश अधिकृत क्षेत्र नाम किस अधिनियम के तहत दिया गया? सत्रह का पिट्स इंडिया एक्ट। उसके बाद कंपनी की एक राजधानी बनाई गई और वो राजधानी कौन सी हो गई? कलकत्ता। तथा गवर्नर की परिषद में सदस्य संख्या जो चार थी उसे घटाकर कितने करने का निर्णय ले लिया गया? तीन। क्लियर बात यहां तक का? इस एक्ट के पश्चात एक विशेष अधिनियम भारत में भेजा जाता है। ध्यान रखिएगा, विशेष अधिनियम आया है और प्रथम अधिनियम मान सकते हैं आप उसको विशेषता के रूप में। विशेष अधिनियम भेजा गया सत्रह का अधिनियम, सत्रह का अधिनियम। अब तक दोस्तों हम लोग जो बात कर चुके हैं, सत्रह का रेगुलेटिंग एक्ट, सत्रह का सेटलमेंट एक्ट और सत्रह का पिट्स इंडिया एक्ट। अब हम एक विशेष प्रावधान की बात कर रहे हैं और वो कब आया? सत्रह में। इस सत्रह में विशेष अधिनियम की जो बात कही गई वो इसलिए कही गई क्योंकि बंगाल का यहां गवर्नर जनरल बदलने का निर्णय लिया गया था और गवर्नर जनरल लॉर्ड कॉर्नवालिस को बनाकर भेजा गया। एक बात सामने आई कि साहब ये कॉर्नवालिस वही व्यक्ति है दोस्तों जो इस समय अमेरिका में चल रही स्वतंत्रता की क्रांति में अमेरिका से हार कर ये लौट कर आया था ब्रिटेन में। समझ में आ रहा है बात यहां तक का? लेकिन भले ही ये अमेरिका में उस स्वतंत्रता संग्राम में युद्ध हार गया हो, लेकिन इसका प्रभाव ब्रिटेन की कार्य प्रणाली में या ब्रिटेन की शासन व्यवस्था के अंतर्गत बहुत ज्यादा था। अब गवर्नर जनरल जब इसको बनाकर भेजे जाने की बात कही गई तो लॉर्ड कॉर्नवालिस ने एक शर्त रखी और इन्होंने कहा कि मैं भारत गवर्न बंगाल का गवर्नर जनरल बनकर भारत में चला जाऊंगा, लेकिन मेरी एक शर्त है मुख्यतः, और वो शर्त यह है कि संपूर्ण सेना का प्रबंध मेरे हाथों में होना चाहिए, यानी कि सेना से संबंधित संपूर्ण गतिविधियां किसके हाथों में होनी चाहिए? लॉर्ड कॉर्नवालिस के। ये बात उसने रखी। अब लॉर्ड कॉर्नवालिस की जब इस बात को स्वीकार कर लिया गया और इसे संपूर्ण सैन्य अधिकार यदि दिए जाएंगे तो दोस्तों ये पक्का है कि इसको एक नाम और दे दिया जाएगा कि मुख्य सेनापति के रूप में कौन सा गवर्नर जनरल भारत आता है? लॉर्ड कॉर्नवालिस, यानी कि कमांडर इन चीफ। आप कह सकते हैं कमांडर इन चीफ आपके कौन बनकर आया दोस्तों? मुख्य सेनापति लॉर्ड कॉर्नवालिस। क्लियर बात यहां तक का? अब मुख्य सेनापति की शर्त के अतिरिक्त इसने एक बात और रखी और यह कहा कि साहब मेरे साथ आपने जो सत्रह के एक्ट में एक गवर्नर की क्या बनाई है परिषद, क्या मैं उस परिषद के निर्णय या उस परिषद के परामर्श को मानने को बाध्य रहूंगा क्या? तो उसने इस बात के लिए भी इनकार कर दिया और साफ शब्दों में एक प्रावधान रखा गया कि गवर्नर जनरल परिषद के द्वारा लिए गए निर्णय या गवर्नर जनरल परिषद के द्वारा दिए गए परामर्श को स्वीकार या क्या कर सकता है, अस्वीकार। यानी कि एक बात तो स्पष्ट हुई, 1773 से लेकर के आपके 1786 तक गवर्नर की परिषद जो बात कहती थी, गवर्नर की परिषद जो निर्णय लेती थी, उसी के अनुसार कार्य होता था। लेकिन अब 1786 में जब लॉर्ड गवर कॉर्नवालिस को गवर्नर जनरल बनाकर भेजा गया तो उनकी मुख्यतः दोनों शर्तें मानी गई और इन शर्तों में पहली थी कि वो मुख्य सेनापति बनकर आए, यानी कि कमांडर इन चीफ कहलाए, और दूसरा वो परिषद के निर्णयों को मानने के लिए भी क्या रहे, बाध्य ना रहे, यानी कि चाहे तो वो उसे स्वीकार करेगा या फिर वो चाहे तो उसे क्या करेगा दोस्तों, अस्वीकार करेगा। क्लियर बात यहां तक का? ये बात हो गई आपके कौन से संदर्भ को लेकर के, 1786। मित्रों ध्यान रखिएगा, हर लाइन में प्रश्न है, एक लाइन व्यर्थ नहीं है, टू द पॉइंट बात कर रहे हैं हम लोग। प्रत्येक लाइन का एग्जाम की दृष्टि से महत्व है, ध्यान रखने का। क्वेश्चन कैसे कैसे हो सकते हैं एक बार रिपीट कर लीजिए। किस अधिनियम के तहत गवर्नर जनरल को कमांडर इन चीफ की उपाधि दी गई या कमांडर इन चीफ बनाकर भेजा गया? तो 1786 का अधिनियम। 1786 में कमांडर इन चीफ बनाकर किसको भेजा गया? लॉर्ड कॉर्नवालिस को। 1786 में बंगाल के किस गवर्नर जनरल को यह अधिकार दिया गया सर्वप्रथम कि वह परिषद के निर्णयों को स्वीकार या अस्वीकार कर सकता है? तो वो कौन हो गया? लॉर्ड कॉर्नवालिस। और कॉर्नवालिस के संदर्भ में आप इतिहास में भी पढ़ते हैं कि साहब भारत में <coughs> स्थायी बंदोबस्त नामक प्रणाली की शुरुआत किसने की थी? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। क्लियर बात यहां तक का? इसके अतिरिक्त इतिहास के संदर्भ में ही आप एक बात पढ़ सकते हैं कि लॉर्ड कॉर्नवालिस वह पहला गवर्नर जनरल है जिसकी भारत में 1805 में मृत्यु हो गई थी और वो स्थान था उत्तर प्रदेश का गाजीपुर। क्लियर बात यहां तक का? तो ये तो बात हो गई आपके 1786 के अधिनियम तक की लेकर के। क्लियर बात? सत्रह सौ तिहत्तर, सत्रह सौ इक्यासी, सत्रह सौ चौरासी, सत्रह सौ छियासी। दोस्तों अगर कोई बात समझ में नहीं आए तो आप वीडियो बार-बार देखें ताकि आपका यहां कंसेप्ट क्लियर हो। और अगर कोई बात संवैधानिक इतिहास के संदर्भ में प्रारंभ में समझ में नहीं आती है तो आप पुरानी वीडियोज को जरूर देखें। क्लियर बात यहां तक का? हमने वहां पर उन चीजों को समझाया गया कि एक्ट किस रूप में आए। क्लियर बात यहां तक? उसके बाद जो अधिनियम की हम बात करेंगे वो आपके यहां अधिनियम है अब दोस्तों सत्रह सौ तिरानवे का चार्टर एक्ट।
अब नाम कैसे बदल गया? सत्रह का रेगुलेटिंग एक्ट था, सत्रह में सेटलमेंट एक्ट था, सत्रह में पिट्स इंडिया एक्ट था और सत्रह में विशेष अधिनियम था। तो यहाँ ये जो चार्टर एक्ट नाम दिया गया, तो दोस्तों पुराने वीडियोस में मैंने आपको बताया था कि चार्टर शब्द का मतलब क्या है? एक अधिकार पत्र। क्लियर बात यहाँ तक? एक क्या है यहाँ पर चार्टर शब्द का मतलब? अधिकार पत्र। ये चार्टर सत्रह में आया है। देखिए कैसे, जब सत्रह में ब्रिटेन की संसद ने भारत में प्रथम लिखित प्रावधान भेजा तो उसी सत्रह के एक्ट के तहत ब्रिटेन की संसद ने एक नियम बनाया था और कहा था कि भारत में अगर कोई व्यापार कर सकती है तो वो केवल और केवल एक कंपनी होगी और उस कंपनी का नाम क्या है दोस्तों? ईस्ट इंडिया कंपनी। यानी कि एक तरह से ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत के व्यापार पर क्या है? एकाधिकार। एकाधिकार का मतलब आपको पता होना चाहिए, केवल किसी एक का अधिकार होना, और वो एक का अधिकार यहाँ पर किसका है दोस्तों? ईस्ट इंडिया कंपनी का। किस पर अधिकार था? पूर्ण रूप से व्यापार पर भी और प्रशासनिक गतिविधियों पर भी। अगर हम बात समझने की कोशिश करें तो, तो ये व्यापार पर जब अधिकार है तो ये चार्टर किससे संबंधित था? व्यापारिक पत्र से। क्लियर बात यहाँ तक? और उसी चार्टर के बाद जब आप देखें तो सत्रह और प्लस 20 जब करेंगे तो ये आपके कितना हो गया दोस्तों? सत्रह सौ तिरानवे। समझ में आया बात यहाँ तक? तो अब आप देख सकते हैं, अगर आप थोड़ा सा पूर्व ज्ञान के आधार पर भी बात करते हैं तो सत्रह सौ तिरानवे के 20 वर्षों के बाद 1813, 1813 के 20 वर्षों के बाद 1833, 1833 के 20 वर्षों के बाद अठारह बस यही स्टॉप रहे, आगे का हम बाद में देखेंगे। अब ये जो सत्रह सौ तिरानवे का दोस्तों चार्टर एक्ट आया, इस एक्ट के तहत फिर से एक बात कही गई कि कंपनी के व्यापारिक व प्रशासनिक एकाधिकार को 20 वर्षों के लिए, व्यापारिक व प्रशासनिक एकाधिकार को 20 वर्षों के लिए बढ़ा दिया गया।
20 वर्षों के लिए बढ़ा दिया गया। यानी कि सर्वप्रथम तो कब आया? सत्रह के एक्ट में साफ़ शब्दों में क्या गया कहा गया, और उसके बाद सत्रह में भी उस बात को रखा गया कि अभी भी कंपनी को एक मौका मिलना चाहिए कि वो व्यापारिक स्थितियों को सुधारे, और वहाँ पर उसका समय अवधि कितना बढ़ा दिया गया दोस्तों? 20 वर्ष। यानी कि अभी भी केवल और केवल भारत में एक ही कंपनी व्यापार करेगी, और वो कंपनी दोस्तों कौन सी होगी? ईस्ट इंडिया कंपनी। और कौन से एक्ट के तहत बढ़ा? सत्रह के चार्टर एक्ट के तहत। दूसरी महत्वपूर्ण बात यहाँ यह कहा गया कि साहब कंपनी के जो कर्मचारी, कंपनी के जो कर्मचारी हैं, फ्री में तो काम करने से रहे, अगर कोई भी काम करता है तो ज़ाहिर सी बात है दोस्तों वेतन लेगा वो। कंपनी के अब जो कर्मचारी हैं, इन कर्मचारियों को किसकी बात आई? वेतन की। पैसे तो लेगा भाई। आज के संविधान में आप कहेंगे कि अगर हम कोई भी कार्य कर रहे हैं, किसी के लिए भी कार्य कर रहे हैं, तो उसके लिए हमें क्या मिल रहा है? पारिश्रमिक मिल रहा है। अगर पारिश्रमिक नहीं मिल रहा तो इसका मतलब क्या है? वो शोषण कर रहा है। समझ में आई? और हमें आर्टिकल 23 और 24 इस बात का अधिकार देता है जहाँ हमें दिए गए शोषण के विरुद्ध अधिकार। तो यहाँ कंपनी के कर्मचारी भी जो कार्य करने के लिए वेतन ले रहे हैं, वो वेतन का भार अब किस पर डाल दिया गया? भारतीय भारतीय राजकोष पर। यानी कि भारत में कंपनी के कर्मचारियों को वेतन कहाँ से मिलेगा दोस्तों? भारत से ही मिलेगा। यह प्रावधान आपके किस एक्ट के तहत हुआ? सत्रह सौ तिरानवे के चार्टर एक्ट के तहत। क्लियर बात यहाँ तक का? अब सत्रह सौ तिरानवे के चार्टर एक्ट के तहत एक बात और रख दी गई थी यहाँ पर कि साहब व्यापारिक व प्रशासनिक एकाधिकार 20 वर्षों के लिए, कंपनी के कर्मचारी को वेतन भारतीय राजकोष से। लेकिन एक महत्वपूर्ण बात और आई और वो ये कहा गया कि ये जो कंपनी है, कौन सी कंपनी दोस्तों? ईस्ट इंडिया कंपनी। ये जो ईस्ट इंडिया कंपनी है, ये अगर चाहे तो अन्य कंपनियों को, जो कहाँ से आई? ब्रिटेन से, जो ब्रिटेन से आने वाली अन्य कंपनियाँ हैं, उन कंपनियों को भारत में व्यापार की क्या दे सकती है? अनुमति। यानी कि ब्रिटेन की संसद ने यह अधिकार भी किसको दे दिया? ईस्ट इंडिया कंपनी को, कि अगर ब्रिटेन से कोई कंपनी भारत में व्यापार के लिए आती है तो आप चाहें तो उसे भारत में व्यापार की अनुमति दे सकते हैं। यह भी तय किस एक्ट के तहत हुआ? सत्रह सौ तिरानवे के चार्टर एक्ट के तहत। क्लियर हो गया बात यहाँ तक का?
तो यहाँ पर 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट हम बात कर चुके हैं, 1781 के सेटलमेंट एक्ट, बंदोबस्त एक्ट जिसको हम कहें, सत्रह का पिट्स इंडिया एक्ट, क्योंकि ब्रिटेन के उस समय प्रधानमंत्री थे विलियम पीट द यंगर। उसके बाद 1786 जो एक विशेष अधिनियम के तौर पर मानते हैं हम लोग, और उसके बाद सत्रह सौ तिरानवे का चार्टर एक्ट। अब आप समझिए कितने वर्षों के लिए बढ़ा, 20 वर्षों के लिए। अब अगर ये 20 वर्षों के लिए बढ़ा है तो दोस्तों अगला एक्ट कब आएगा, 1813 में। यानी कि अब जो एक्ट आप पढ़े, ये चार एक्ट आपको अलग नाम से मिले हैं, हमने पुराने वीडियोज में समझाई है इस बात को। ये 1773, 1781, 1784 और 1786 ये आपको अलग नाम से नजर आएंगे। सत्रह सौ तिरानवे, अठारह सौ तेरह, अठारह सौ तैंतीस व अठारह सौ तिरपन, ये चार आपको किस रूप में नजर आएंगे दोस्तों, चार्टर के रूप में। ये याद करने के सीधे से फंडे हैं, आप बनाकर रख सकते हैं इस प्रकार से <coughs> कि 1773 में एक रेगुलेटिंग एक्ट भारत में आता है, जहां 20 वर्षों के लिए कंपनी को व्यापारिक एकाधिकार दिया गया। कंपनी 20 वर्षों के लिए व्यापारिक एकाधिकार चार्टर के रूप में अधिकार पत्र यानी कि उसको जारी किया गया, तो 20 वर्ष बढ़ा, तो 20 वर्ष बढ़ा तो कब आया, सत्रह सौ तिरानवे। क्या नाम दिया गया, चार्टर एक्ट। यहां कितने वर्षों के लिए बढ़ा, 20 वर्षों के लिए, तो कब आया, 1813। अब जाहिर सी बात है अगर 1833 में आया है तो कितने वर्षों के लिए बढ़ा, 20 वर्षों के लिए। और फिर अगर अठारह सौ तिरपन में आया तो कितने वर्षों के लिए गया दोस्तों, 20 वर्षों के लिए। यानी कि आप 20-20 वर्ष के गैप में भी याद रख सकते हैं इन बातों को। तो चार एक्ट तो ये हुए और एक एक्ट आपका ये हो गया। उसके बाद हम लोग थोड़ा सा बात करेंगे इस 1813 के एक्ट को लेकर के। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रही है तो आप उसे लाइक जरूर करें, शेयर भी करें। 1813 का चार्टर एक्ट, 1813 का चार्टर एक्ट। पहले आप एक बार आज तक जो अब तक जो पढ़ा है एक बार उसका आप रिवीजन करें, एक बार पांच मिनट फटाफट। सबसे पहले हमने पढ़ा आज दोस्तों सत्रह सौ इक्यासी का सेटलमेंट एक्ट, उसे नाम क्या दिया गया, बंदोबस्त एक्ट। और गवर्नर जनरल को सर्वोच्च न्यायालय के निर्णयों को मानने की बाध्यता से क्या कर दिया गया दोस्तों, मुक्त कर दिया गया। यानी कि चाहे तो उसके निर्णय को स्वीकार करे या फिर चाहे वो उसे अस्वीकार करे। दूसरी बात हम लोगों ने पढ़ी थी यहां पर सत्रह सौ इक्यासी के बाद में सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री विलियम पीट थे।
दूसरी बात हमने पढ़ा उसमें कि कंपनी के अधीन द्वैत शासन प्रणाली की शुरुआत हो गई। द्वैत मतलब यानी कि दोहरा शासन, विषयों का विभाजन दो भागों में नजर आया आपको, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर और board of controller. Board of director का गठन सत्रह में हो गया था, बोर्ड ऑफ कंट्रोलर का गठन आपके दोस्तों सत्रह में किया गया। बोर्ड ऑफ कंट्रोलर आपके जो कार्य कर रहा था वो मुख्यतः प्रशासनिक कार्य थे तथा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जो आपके कार्य कर रहे थे वो मुख्यतः आपके कौन से कार्य थे, व्यापार से संबंधित या राजस्व से संबंधित कार्य थे। उन दोनों को जब पृथक पृथक करने की बात हुई तो हमने कह दिया वहां कि कंपनी के प्रशासनिक व वाणिज्यिक कार्य को क्या कर दिया गया, अलग-अलग कर दिया गया। उसके पश्चात हम लोगों ने सिंपल सा कहा कि कंपनी की एक राजधानी बनाई गई और राजधानी कौन सी रही दोस्तों, आपकी कलकत्ता। सबसे महत्वपूर्ण बात उसमें यही थी कि कंपनी अधिकृत क्षेत्र को पहली बार क्या नाम दिया गया दोस्तों, ब्रिटिश अधिकृत क्षेत्र नाम दिया गया। इसके अतिरिक्त हम लोगों ने आगे बढ़े तो सत्रह सौ छियासी का हम लोगों ने एक विशेष प्रावधान पढ़ा जिसके तहत कमांडर इन चीफ बनाकर एक गवर्नर जनरल को बंगाल के रूप में नियुक्त किया गया और वो व्यक्ति थे लॉर्ड कॉर्नवालिस, जिनके संदर्भ में एक बात कही जाती है कि साहब इनको यह अधिकार दिया गया कि वो गवर्नर की परिषद के निर्णयों को माने तो ठीक, नहीं माने तो ठीक, यानी कि उनके पास ये कोई बाध्यता नहीं है कि वो गवर्नर की परिषद के निर्णयों को माने ही माने। उसके पश्चात हमने सत्रह सौ तिरानवे का एक चार्टर एक्ट पढ़ा। छोटे-छोटे एक्ट हैं दोस्तों, आसानी से याद हो जाएंगे। अगर आप बार-बार वीडियोस को देखेंगे तो कंसेप्ट क्लियर हो जाता है, क्योंकि कहा जाता है कि सुनने से ज्यादा याद होता है, बार-बार देखने से ज्यादा याद होता है। उसके बाद सत्रह सौ तिरानवे के चार्टर एक्ट की जब हम बात करते हैं तो चार्टर यानी कि एक अधिकार पत्र कंपनी के या कंपनी को 20 वर्षों के लिए और उसका अधिकार बढ़ा दिया गया। तो अगला अधिनियम अठारह सौ तेरह में आया जो आपके सामने हेडिंग में लिखा हुआ है। और उसके बाद उसमें एक महत्वपूर्ण बात कि कंपनी के कर्मचारियों को वेतन कहां से देना शुरू कर दिया दोस्तों, भारतीय राज कोष से। तथा साथ में कहा गया कि कंपनी चाहे तो भारत में ब्रिटेन से आने वाली अन्य कंपनियों को व्यापार की अनुमति दे सकती है। ये सारी बातें दोस्तों हम लोगों ने पढ़ा है। बाकी की हम बात जो करेंगे वो हम अगली क्लास में करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।